चुनावी साल में अब कॉंग्रेस और बीजेपी के बीच रस्ता कसी का दौर शुरू हो चुका है एक बार फिर कॉंग्रेस ने बीजेपी को बड़ा छटका दिया है और राजमंत्री दर्जा प्राप्त पदमा शुकला ने बीजेपी से मो भंग हो गया है जिसका रल कॉंग्रेस पार्टी में शामिल हो गई है पदमा शुकला के कॉंग्रेस में शामिल होने पर निता प्रतिपक्ष ने इशारो है इशारो में कहा कि देखते जाए आगे आगे और क्या होता है बतादें कि कॉंग्रिस सद्यक्ष राहूल गांदी 27 सितंबर को धार्मिक नगरी चित्रकूट से जन संकल्प यात्रा की शुरुवात करेंगे